competition academy के यूट्यूब पोर्टल पे आपका स्वागत है। आशा करते हैं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। और इस समय नई इकाई शुरू हुई है कल से। कल निबंध का विकास दिया गया और निबंध के विकास में आपने देखा कि पूरा निबंध का विकास कराया गया, उस पर आधारित प्रश्न कराया गया और आज पाठ्यक्रम के निबंध होंगे। सबसे पहले जो आज प्रारंभ किया गया वो भारतेंदु के निबंध से प्रारंभ किया गया है। भारतेंदु के दो निबंध आप देखेंगे यूपी हायर के पाठ्यक्रम में है, दो ही निबंध यूजीसी नेट के पाठ्यक्रम में है। भारत वर्षोन्नति कैसे हो सकती है ये कॉमन है, दोनों में है। जबकि वैष्णवता और भारतवर्ष निबंध यूपी हायर में है और दिल्ली दरबार दर्पण यूजीसी नेट में है। जबकि भारतवर्षोन्नति कैसे हो सकती है दोनों में है। इन तीनों पर आधारित लोगों को पीडीएफ दिया गया, वीडियो लेक्चर दिया जा रहा है और इसी पर आधारित रात में लाइव कक्षा में प्रश्न कराया जाएगा। भारतेंदु का एक निबंध यहाँ पर जो ये कराया जा रहा है, जिस लेक्चर को आप देख रहे हैं, वैष्णवता और भारतवर्ष, इस पर यह लेक्चर आप देखने जा रहे हैं। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आप भी पेड बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप इस नंबर पर फ़ोन करके फीस और सारी जानकारी ले लें। जो हमारे नए मेंबर्स हैं, कल भी मैंने बताया था, आज भी बता रहे हैं, वो लोग ज़रूर ध्यान दें। जैसे जिनका एडमिशन अभी परसों हुआ है, कल हुआ है, पंद्रह जुलाई को हुआ है, प्रतिभा हैं, पंकज हैं, महेंद्र, नंदिनी, दामिनी, यशवंत, रक्षित, ज्योति, कृष्णा, उमा, आकांक्षा, सलमान, कंचन, जियाउर रहमान, तो ये लोग ज़रूर ध्यान दें कि कॉपी पेन लेकर बैठा करें। जो भी चीज़ें समझाई जाएं उन्हें ज़रूर लिखते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं भारतेंदु के निबंध। सबसे पहले भारतेंदु के निबंध में सबसे पहले हम लोग भारतेंदु के बारे में जानेंगे और उसके बाद फिर उनके निबंध वैष्णवता और भारतवर्ष की चर्चा करेंगे। भारतेंदु जी उर्दू में रसा उपनाम से शायरी लिखते थे, रसा तखल्लुस। 1880 ईस्वी में सार सुधा निधि पत्रिका में इन्हें भारतेंदु की उपाधि देने का प्रस्ताव आया। सार सुधा निधि किस पत्रिका में, यह प्रश्न यहीं से बनना आपके लिए शुरू हो जाता है कि किस पत्रिका में, तो सार सुधा निधि पत्रिका में। और आम जनमानस ने इन्हें भारतेंदु की उपाधि दी। जब बात उपाधि की आती है तो आपको बताएं कि जो भारतेंदु जी का युग है, भारतेंदु युग या पुनर्जागरण काल, इसका उदय थोड़ा सा आप बेस जान ले, कॉन्सेप्ट जान ले, तो ये चीज़ें आपको याद हो जाएंगी।
भारतेंदु या पुनर्जागरण काल का उदय हिंदी कविता के लिए नवीन जागरण के संदेशवाहक युग के रूप में हुआ था, लेकिन इसके सीमांकन और नामकरण को लेकर काफ़ी मतभेद है। खैर, वैसे नामकरण तो दो आधार पर किया जाता है, युगीन प्रवृत्ति के आधार पर या युग निर्माता के आधार पर। तो यहाँ पर जो भारतेंदु युग का नामकरण हुआ था वह युग निर्माता भारतेंदु जी के नाम पर हुआ था। जब ब्रिटिशों ने, ये वही समय था कि जब ब्रिटिशों ने राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद, राजा शिव प्रसाद को सितारे हिंद की उपाधि दी, तो प्रतिक्रिया स्वरूप साहित्य प्रेमियों और जनता ने हरिश्चंद्र को भारत का चांद, भारतेंदु यानी भारत का चांद की उपाधि दी। भारतेंदु जी गद्य में, भारतेंदु जी गद्य खड़ी बोली में लिखते थे, परंतु कविता के लिए उन्होंने ब्रज भाषा को चुना। भारतेंदु जी हिंदी साहित्य के पितामह कहे जाते हैं। उनके द्वारा स्थापित जो संस्थाएं हैं वो इस तरीके से हैं। कविता वर्धनी सभा है, रीडिंग क्लब है, तदीय समाज है, यंग मैंस संगठन है, डिबे, हिंदी डिबेटिंग क्लब है, काशी सार्वजनिक सभा है। देखिए, ये सारी संस्थाओं की स्थापना उन्होंने की। अठारह में सबसे पहले उन्होंने मुशायरा मुशायरा संस्था की स्थापना की। फिर कविता वर्धनी है, तदीय समाज है, कवि समाज है, इन सारी चीज़ों की स्थापना की, यंगमैन संगठन, डिबेटिंग क्लब, काशी सार्वजनिक सभा। लेकिन इसी के प्रतिक्रिया स्वरूप आप देखेंगे कि अठारह सौ तिरानबे में काशी नागरी प्रचारणी सभा, काशी नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना हुई। लेकिन काशी नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना से पहले भारतेंदु युग में कई सारी संस्थाओं की स्थापना हो चुकी थी। जैसे अब आप कहेंगे सर यहाँ पर वैष्णवता और भारतवर्ष की बात करना है, आप भारतेंदु की बात कर रहे हैं। देखिए, पहले आप बेस जान लें, थोड़ा चीज़ों को समझ लें और फिर आप उस निबंध पर आएं। जब उस युग के बारे में थोड़ा समझ लेंगे तो निबंध को भी समझना आपके लिए आसान होगा और उस रचनाकार के बारे में जान लेंगे तो आपके लिए बेहतर तैयारी हो जाएगी, बेहतर कर पाएंगे। तो काशी नागरिक प्रचारणी सभा से पहले 1875 में कवि कुल कौमुदी सभा की स्थापना राधाचरण गोस्वामी ने की। फिर 1877 में अलीगढ़ में भाषा संवर्धनी सभा की स्थापना हुई। 1885 में प्रयाग में हिंद उद्धारणी प्रतिनिधि सभा के मध्य सभा की स्थापना हुई। पटना में कवि समाज की स्थापना हुई। रांची में मातृभाषा प्रचार संस्था की स्थापना हुई। और फिर उसी के सहारे अठारह सौ तिरानबे में काशी नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना हुई। भारतेंदु की जो मुकरियां हैं और उर्दू की जो कविताएं हैं वो सब खड़ी बोली में हैं। इन्होंने निम्न पत्रिकाओं का संपादन किया, जैसे कवि वचन सुधा का प्रकाशन किया अठारह सौ अड़सठ में, फिर हरिश्चंद्र मैगजीन अठारह सौ तिहत्तर में, फिर हरिश्चंद्र चंद्रिका है और अंत में बालाबोधनी है। तो इन चारों का कभी-कभी क्रम भी परीक्षा में पूछा जाता है, इसीलिए मैं कहता हूं कि कॉपी पेन लेकर बैठें। कॉपी पेन लेकर जब आप बैठेंगे तो आपके लिए बेहतर रहेगा कि जो चीज़ें बताई, जैसे कवि वचन सुधा का प्रकाशन वर्ष आप लिख लें अठारह सौ अड़सठ है, हरिश्चंद्र मैगजीन अठारह सौ तिहत्तर है, हरिश्चंद्र चंद्रिका अठारह सौ चौहत्तर है, बालाबोधनी भी चौहत्तर है। भारतेंदु जी को वल्लभ संप्रदाय में ब्रजलाल जी ने दीक्षित किया। किसने दीक्षित किया? तो ब्रजलाल ने दीक्षित किया। इनके आरंभिक शिक्षक पंडित ईश्वरी दत्त थे। इन्होंने अगर उर्दू ताजली से सीखा तो अंग्रेजी नंद किशोर से सीखा। भारतेंदु जी अपना विद्या गुरु राजा शिव प्रसाद, राजा शिव प्रसाद को मानते थे। वहीं भारतेंदु जी के काव्य गुरु का नाम अगर बाई the way परीक्षा में पूछा जाए तो पंडित लोकनाथ है। काव्य गुरु का नाम पंडित लोकनाथ है, ध्यान रखिएगा। इसीलिए कहते हैं कि कॉपी पेन लेकर बैठें, इसीलिए आप लोगों को समझाते हैं। अगर लेक्चर आप लोग देख रहे हैं, जो नए लोग हैं जिनका एडमिशन हुआ है, कंचन, सलमान, आकांक्षा, उमा, कृष्णा, ज्योति, प्राची, दामिनी, जियाउर रहमान, नंदिनी, महेंद्र, पंकज, प्रतिभा, तो आप लोग जरूर ध्यान दें और प्रतिक्रिया अपनी व्यक्त करें कि आप लाइव, आप इस लेक्चर को देख रहे हैं या नहीं देख रहे हैं। जब भी देखें तो अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त करें और जो चीज़ें अलग से बताई जा रही हैं उन्हें लिख रहे हैं या नहीं, जरूर बताइएगा। रामस्वरूप चतुर्वेदी ने कहा कि कविता में उनका संस्कार है, गद्य में विचार, भारतेंदु जी के लिए। इन्हें लोग कलयुग का कन्हैया भी कहते हैं। पंडित अंबिका दत्त व्यास ने इसी कलयुग के कन्हैया के आधार पर पंडित अंबिका दत्त व्यास ने अपनी रचना बिहारी बिहार में लिखा है भारतेंदु के बारे में कि दूर से लोग उनकी कविता सुनकर आकृष्ट होते थे और समीप आकर मधुर श्याम श्याम सुंदर घुंघराले बाल वाली मधुर मूर्ति देखकर बलिहारी होते थे। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है कि भारतेंदु अपनी सर्वतोमुखी प्रतिभा के बल से एक ओर तो पद्माकर द्विजदेव की परंपरा में दिखाई पड़ते हैं, तो दूसरी ओर बंग देश के माइकल और हेमचंद्र की श्रेणी में प्राचीन और नवीन का सुंदर सामंजस्य भारतेंदु की कला का विशेष माधुर्य है। वैसे जब भाषा की बात आती है, भारतेंदु जी की जब भाषा की बात आती है, जहाँ पर ये पद्माकर और द्विजदेव की बात आई, तो जब भारतेंदु की भाषा की बात आती है तो रामचंद्र शुक्ल ने रामचंद्र शुक्ल ने अपनी किताब हिंदी साहित्य के इतिहास में भारतेंदु जी के बारे में कहा कि जब भारतेंदु अपनी मंजी हुई परिष्कृत भाषा सामने लाए, तब हिंदी बोलने वाली जनता को गद्य के लिए खड़ी बोली का प्रकृत साहित्यिक रूप मिल गया और भाषा के स्वरूप का प्रश्न न रह गया। प्रस्ताव काल समाप्त हुआ और भाषा का स्वरूप स्थिर हुआ। तो ये कहा गया है आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा अपने हिंदी साहित्य के इतिहास में। ये भी कहा है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कि भारतेंदु हरिश्चंद्र ने पद्य की ब्रजभाषा का भी बहुत संस्कार किया और पुराने पड़े हुए शब्दों को हटाकर काव्य भाषा में भी वे बहुत कुछ चलतापन और सफाई लाए। और इससे भी बड़ा काम उन्होंने ये किया कि साहित्य को नवीन मार्ग दिखाया और वह उसे शिक्षित जनता के साहचर्य में ले, ले आए। तो यह आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य के इतिहास में कहा है। अब यहाँ पर भारतेंदु के निबंध की बात करें तो यह आप लोगों को दिया गया है, पूरा पीडीएफ आपके पास है कि कौन-कौन से निबंध हैं। कल निबंध के विकास में भी आप लोगों को नाटक शीर्षक निबंध, कालचक्र, लेवी प्राण लेवी, भारतवर्षोन्नति कैसे हो सकती है, कश्मीर कुसुम, जातीय संगीत, संगीत सार, हिंदी भाषा, स्वर्ग में विचार सभा, ये सारा कल मैंने आपको चंद्रास्त भी कल मैंने कराया है, मणिकर्णिका भी मैंने कराया है, कंकड़ स्रोत, अंग्रेजी स्रोत, वैष्णवता और भारतवर्ष, मेहदावल, लखनऊ, हरिद्वार, नाटकों का इतिहास, तदीय सर्वस्व, उदयपुरोदय, तो ये सारे कल आप लोगों को करा दिए गए हैं। विकास में सूर्योदय कराया गया, रामायण का समय कराया गया, ईश्वर बड़ा विलक्षण है ये भी कराया गया। तो ये सब कल आप लोगों को पीडीएफ दिया गया है, बताया गया है। अब बात करते हैं वैष्णवता और भारतवर्ष निबंध की। इसके बारे में पहले समझ लीजिए और फिर वैष्णवता और भारतवर्ष निबंध पर आते हैं। देखिए, इस वैष्णवता और भारतवर्ष निबंध के आधार पर भारतेंदु जी ने जो बताया है वो यह बताया है कि भारतवर्ष से और वैष्णवता से कितना घनिष्ठ संबंध है, यह वैष्णवता भारतवर्ष में कितनी पुरानी है और फिर उसकी पुरानी, उसके वैष्णवता के पुरानेपन का पूरा साक्ष्य देते हुए भारतवासियों से वर्तमान में कहा है कि जिस तरीके से आपका धर्म, आपकी जो ये वैष्णवता धर्म है वो जिस तरीके से स्थिर है, जितना पुराना है, जिस तरीके से आप लोगों में घुला मिला है, वर्तमान की इस भारतवर्ष के लोगों की धार्मिक स्थिति वैसी वैष्णवता नहीं है, बहुत कुछ बदल गया है। तो इसलिए वो लोगों से निवेदन करते हैं कि आपको अब उसी पुराने भाव में, उसी जिस तरीके से वैष्णवता पहले थी आर्यों के समय, वैसा ही आपको रहना है, क्योंकि जो बदलाव आपने किया है उस भाव से आप आगे नहीं चल सकेंगे, क्योंकि अब शरीर का बल न्यून हो गया है, कम हो गया है। क्यों? क्योंकि किसका प्रभाव आ गया है? विदेशी शिक्षाओं से मनोवृत्तियां हमारी बदल गई हैं। जीविका और धन के उपार्जन के लिए हम लोगों को पाँच पाँच छः छः पहर पसीना गिराना पड़ता है, कामों के लिए विदेश में दौड़ना पड़ता है। और जब धर्म उदर पूरण पर अब ध्यान दीजिए, क्योंकि उपासना एक हृदय की रत्न वस्तु है, उसको आर्य क्षेत्र में फैलाने की कोई आवश्यकता नहीं है। जो आपस में भेदभाव है उस भेदभाव को भुलाइए। जो भिन्न भिन्न लोग अपनी अपनी खिचड़ी अलग पकाया करते हैं, गलत है। अब महाघोर काल उपस्थित ही, चारी चारों ओर आग लगी हुई है, दरिद्रता के मारे देश जला जला जाता है। अंग्रेजों ने जो नौकरियां, अंग्रेजों से जो नौकरियां बच जाती हैं उन पर मुसलमान आदि विधर्मी भर्ती होते जाते हैं। आमदनी वाणिज्य की थी, वाणिज्य की थी ही नहीं, केवल नौकरी की थी जो धीरे धीरे खसकी। तो इस तरीके से वर्तमान में लोगों के वर्तमान की स्थिति को समझाते हुए सजग कर रहे हैं वैष्णवता धर्म के माध्यम से। तो ये मूल बिंदु है। अब इसी मूल बिंदु को आधार बनाकर इस निबंध को दिया गया। इस निबंध में क्या-क्या समझाया गया उसको यहाँ पर देखें और उसको समझने की कोशिश करें। यहाँ पर कहा गया कि यह निबंध अठारह सौ चौरासी ईस्वी से पहले का है, या अठारह सौ चौरासी ईस्वी का मान सकते हैं। क्यों? उसका कारण यह है कि रामायण का समय जो लेख है भारतेंदु जी का, उसमें यह छप चुका है। रामायण का लेख अठारह सौ चौरासी का है, तो अठारह सौ चौरासी के पहले का है या अठारह सौ चौरासी का हो सकता है, उसके बाद का नहीं है, क्योंकि रामायण का समय लेख में यह प्रकाशित हो चुका है, उससे पहले ही यह आ चुका था। तो इस निबंध के द्वारा भारतेंदु जी ने भारतवर्ष का सबसे प्राचीन मत वैष्णव मत माना है और आर्यों को उन्होंने संसार का सर्वप्रथम दीक्षा गुरु माना है। और इसी से कहा कि गायत्री मंत्र का उद्भव मानते हुए कहा कि इसी से सूर्य का नाम विष्णु का उल्लेख मिलता है और उस समय के लोग इसी विष्णु के नाम से वैष्णव कहलाए। उन्होंने कहा कि अगर विचार करके देखा जाए तो ये पूरी तरीके से क्लियर है कि भारतवर्ष का सबसे प्राचीन मत यही वैष्णव मत है। हमारे आर्य लोगों ने सबसे प्राचीन काल में सभ्यता का अवलंबन किया है। इसी हेतु क्या धर्म क्या नीति सब विषय के संसार मात के ये दीक्षा गुरु आर्य थे।
यानी आर्यों को क्या बताया गया? दीक्षा गुरु बताया गया। और आर्य जो थे वो आदिकाल से सूर्य को अपने जगत का सबसे उपकारी और प्राणदाता समझकर ब्रह्म माना और इनका मूल मंत्र गायत्री मंत्र जो है, इनका जो मूल मंत्र है, जो गायत्री मंत्र है, वह गायत्री मंत्र इन्हीं सूर्य नारायण की उपासना में कहा गया है। क्योंकि जो गायत्री मंत्र में ये कहा गया है कि जो गायत्री मंत्र है उसका अर्थ यह है कि उस प्राण स्वरूप दुख नाशक सुख स्वरूप श्रेष्ठ तेजस्वी पापनाशक देव स्वरूप परमात्मा को हम अपनी अंतरात्मा में धारण करें और वह परमात्मा हमारी बुद्धि को सन्मार्ग से प्रेरित करे। तो ये कहा गया है गायत्री मंत्र में। और ये किसे कहा गया है? तो सूर्य को कहा गया है। और इसी को आकर्षण शक्ति के इसी की आकर्षण शक्ति से स्थिर है, इन्हीं के सूर्य के ही आकर्षण शक्ति से स्थिर है। और इसी से नारायण का नाम ब्रह्मांड नायक पड़ा। यानी सूर्य का अन्य क्या क्या नाम इसमें बताया गया है? तो सूर्य का नाम नारायण बताया गया, सूर्य का नाम ब्रह्मांड नायक बताया गया, ब्रह्मांड नायक बताया गया। तो इन सब बिंदुओं पर आपको ध्यान रखना है कि सूर्य का क्या क्या नाम वैष्णवता और भारतवर्ष में बताया गया है। और फिर कहा गया कि सूर्य के बाद इसी सूर्य का वेद में नाम विष्णु है, क्योंकि इन्हीं से के व्यापकता से जगत स्थित है। कालांतर में सूर्य में चतुर्भुज देव की कल्पना हुई। आर्यों के दूसरे प्रमुख देवता अग्नि थे और अग्नि यज्ञ है और यज्ञ वै विष्णु, यानी यज्ञ से ही रुद्र देवता माने गए। और आर्यों ने एक छोड़कर दो देवता हुए, दो से तीन हुए, तीन से ग्यारह हुए, ग्यारह को त्रिविध करने से तैंतीस और इसी तैंतीस से तैंतीस करोड़ देवता हुए। तो इसी विषय का विशेष वर्णन अन्य प्रसंग में उन्होंने कहा कि हम करेंगे, इस निबंध में सिर्फ इतना ही। यहाँ केवल इस बात को दिखाने के लिए उन्होंने प्रसंग किया है, प्रसंग दिया है कि वर्तमान समय में भी भारतवर्ष से और वैष्णवता से कितना घनिष्ठ संबंध है। वो कहते हैं कि यूरोप के अनुसार रुद्र आर्यों के देवता नहीं, अनार्यों के देवता हैं। और आठ कारण बताए गए। आठ कारण ये थे कि वेदों में लिंग पूजा निषेध है। ये किसने बताया? यूरोप के अनुसार वेदों में लिंग पूजा निषेध है, स्मृतियों में लिंग पूजा निषेध है, लिंग पूजक और दुर्गा भैरवाद को पूजक ब्राह्मण को पंथ से बाहर कर, करना लिखा है, लिंग का तथा दुर्गा भैरवादि का निर्माल्य खाने में पाप लिखा है, शास्त्रों में शिव मंदिर और भैरवादि के मंदिर को नगर से बाहर बनाना लिखा है, भारत में शिव उपासक स्मार्त है या शाक्त, आर्य लोगों में ऐसी प्रथा नहीं है, शिव काली भैरवी आदि के वर्ष भी इनसे अलग हैं। तो ये यूरोप के अनुसार बताया गया।
जबकि कहा गया कि पश्चिमी विद्वानों का यह मानना है कि आर्य लोग जब मध्य एशिया में थे तभी से विष्णु का नाम जानते थे और उन्होंने पं, पंडित बाबू द्विजेंद्र लाल राजेंद्र लाल मित्र ने वैष्णवता के काल को पांच भागों में बांटा, ये भारतेंदु जी ने कहा है। और वो पांच भाग कौन कौन से हैं, ये बहुत ही महत्वपूर्ण आपके लिए है। वेदों के आदि समय की वैष्णवता, ब्राह्मण के समय की वैष्णवता, पाणिनि के समय और इतिहास के समय की वैष्णवता, पुराणों के समय की वैष्णवता और आधुनिक समय की वैष्णवता। तो ये पांच भागों में विभाजित किया गया है बाबू राजेंद्र लाल के द्वारा। और इसी में जब बात आती है तो कहा गया है कि वैष्णवता की प्रवृत्ति भारतवर्ष में स्वाभाविक है, इसी कारण जगत में उपासना मार्ग ही मुख्य धर्म मार्ग समझा जाता है। क्रिस्तान, मुसलमान, ब्राह्मण, बौद्ध उपासना यहाँ सब यहाँ सब यहाँ मुख्य हैं। जब बात क्रिस्तान की आती है, क्रिस्तान तो आपको याद होगा, क्रिस्तान की जब बात आती है तो कल मैंने आप लोगों को जो लेक्चर दिया था, कल लेक्चर में मैंने आप लोगों को बताया था जब विकास की बात कर रहे थे भारतेंदु युग में, तब वहां पर मैंने कल जिक्र किया था, आप लोगों को याद होगा कि क्रिस्तान किसे कहा गया है। याद आया? कल जब बात की गई थी तब मैंने क्रिस्तान की बात की थी और कहा था क्रिस्तान किसे कहा गया है। अब जितने लोग आज लेक्चर देख रहे हैं वो ज़रूर बताएं अगर उनको याद है कि कल जब मैंने बताया था तो वहाँ पर बताया था क्रिस्तान, और क्रिस्तान किसे कहा गया है कल मैंने जिक्र किया था। अब देखते हैं कि कितने लोग कमेंट करके बताते हैं कि जो कल मैंने बताया था वो कितने लोगों को याद है, और अगर नहीं याद है तो एक बार पुनः आपको बता दें क्रिस्तान किसे कहा गया था। बालकृष्ण भट्ट को। बालकृष्ण भट्ट को किस किताब में उल्लेख है वो भी मैंने बताया था। बालकृष्ण भट्ट संस्मरणों में जीवन ब्रजमोहन व्यास की किताब है, वहीं से मैंने आपको बताया था। वहां पर एक कहानी सुनाई थी स्वामी हंस की, तो हो सकता है अब आपको याद आ जाए। तो ये कहा गया कि क्रिस्तान, मुसलमान, ब्राह्मण, बौद्ध उपासना सब यहाँ मुख्य है, लेकिन बौद्धों में अनेक सिद्धों की उपासना और तप आदि शुभ कार्यों में प्रधान में वह मत हम लोगों के स्मार्त मत के सादृश्य है और क्रिस्तान, ब्राह्मण, मुसलमान आदि के धर्म में भक्ति की प्रधानता से ये सब वैष्णव के समान है। यानी वैष्णव जो धर्म है, वैष्णव धर्म को सभी के समान बताया गया कि अन्य धर्मों में जो पद्धतियां हैं उनमें से कौन-कौन सी पद्धतियां हैं जो वैष्णव धर्म के समान हैं।
इंजील में वैष्णव के ग्रंथों से बहुत सा विषय लिया गया है। ईसा के चरित्र में श्री कृष्ण के चरित्र का सादृश्य बहुत है। तो ये सब विषय सविस्तार भिन्न प्रबंध से लिखा गया है। ईसाइयों के मत में भी ये दिखाया गया। तो इस तरीके से इसमें छुआछूत, देवोपासना सारी चीज़ों का जिक्र किया गया। उसी वक्त एक कहावत कही गई है यहाँ पर, सात कनौजिया, सात कनौजिया नौ चूल्हे, सात कनौजिया नौ चूल्हे। तो ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है, ये भी प्रश्न आप लोगों से पूछा जा सकता है कि देवोपासकों की घृणा देने का अर्थ वैष्णव के अतिरिक्त और किसी का स्पर्श बचाते वहां तक एक बात थी, लेकिन अब तो वैष्णव में ही ऐसा उपद्रव फैला है। अब जो हमारे धर्म है, जो हमारा वैष्णव धर्म है, उसमें तो इस तरीके से उपद्रव फैला है कि एक संप्रदाय के वैष्णव दूसरे संप्रदाय वाले को अपने मंदिर में और अपने खान पान में नहीं लेते हैं, और सात कनौजिया नौ चूल्हे वाली मसल हो गई है। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें यहाँ पर समझाई गई हैं। आगे कहा गया कि अग्नि, वायु और सूर्य, यह तीनों किसके रूप हैं? विष्णु के ही रूप हैं। और इसी से ब्रह्मा, शिव और विष्णु ये तीन मूर्तिमान देव हुए हैं। वैष्णवता ही भारतवर्ष का प्रकृत मत है। वैष्णव मत ही भारतवर्ष का भूत है और वह भारतवर्ष के हड्डी लहू में मिल गया है। इसके एक नहीं बहुत सारे प्रमाण हैं और उन प्रमाणों में बताया गया कि भारत के सभी पंथ और अवतार विष्णु के हैं। पंथ और अवतारों की बात की गई। कहा गया कबीर, दादू, सिख, बाउल जितने पंथ हैं सब वैष्णव की शाखाएं और प्रशाखाएं हैं। अवतार और किसी देव का नहीं, क्योंकि इतना उपकार ही और किसी से नहीं साधित हुआ है। नामों को ले लीजिए तो कहा स्त्री के नाम में आप देखिए, पुरुषों के नाम में देखिए, ग्रंथ देखिए, व्रत का नाम देखिए, मेले, तीर्थ आदि नाम सब विष्णु के नामों से हैं। भाई हरिदास, राम गोपाल, राधा, लक्ष्मी, रुक्मणी, गोपी, जानकी, ये सब नाम आप देख लीजिए। काव्य ग्रंथ में रघुवंश, माघ, रामायण, ये सब नाम देख लीजिए। विष्णु चरित्र देख लीजिए। पुराणों में भारत, भागवत, वाल्मीकि रामायण बहुत प्रसिद्ध हैं और तीनों वैष्णव ग्रंथ हैं। व्रतों में ले लीजिए एकादशी, ये वैष्णव व्रत है। भारतवर्ष में जितने मेले लगते हैं, विष्णु लीला, विष्णु पर्व, विष्णु तीर्थ, तो वो सब इसी तरीके से आपको मिलेंगे।
ऐसे ही गीत, छंद, चौदह आना विष्णु परम विष्णु पर तत्व है। दो आना अन्य देवताओं के हैं। किसी का ब्याह हो, जानकी के ब्याह के गीत सुन लीजिए। किसी के बेटा बेटा हो, नंद बधाई गाई जाएगी। तो इस तरीके से जितने ना, नाम हैं तीर्थों में आप अयोध्या, हरिद्वार, मथुरा, वृंदावन, जगन्नाथ, रामनाथ, रंगनाथ, द्वारका, बद्रीनाथ, ये सारे नाम ले लीजिए, विष्णु के नाम से हैं। नदियों में गंगा, यमुना मुख्य हैं। तो इस तरीके से ये सारे यहाँ पर उदाहरण दिए गए हैं। बारहों महीने का नाम कहा गया कि बारहों महीने का नाम ले लीजिए, उसमें भी विष्णु के नाम है। ऐसे ही अनेक बातें हैं, विष्णु संबंधी नाम बहुत वस्तुओं के हैं, कहाँ तक लिखा जाए। आकाश, आकाश को क्या कहा जाता है? कहा गया आकाश को कहा जाता है विष्णु पद। विष्णु और रात, रात को क्या कहा जाता है? परीक्षित। रामदाना, रामधेनु, राम जी की गैया, राम रामधनु। तो इस तरीके से बहुत सारे नाम यहाँ पर बताए गए हैं। हरिकेली यानी बंग, बांग्लादेश, हरिप्रिय सफ़ेद चंदन, हरिवासर एकादशी, हरिबीज, हरवर्षखंड, कृष्णकली, कृष्णकंद, कृष्णकांता, विष्णुकांता फूल का नाम है। तो ये सारे उदाहरण दिए गए हैं। निबंध में आगे ये बताया गया कि अब वैष्णव से यह निवेदन है कि आप लोगों का मत कैसी दृढ़ भित्ति पर स्थापित है और कैसे सार्वजनीन उदार भाव से परिपूर्ण है, ये कुछ कुछ हम आप लोगों को समझा चुके हैं और उसी भाव से आप लोग भी उसे उसमें स्थिर रहिए। और यही कहना है कि जिस भाव से हिंदू मत जिस भाव से हिंदू मत अब चलता है उस भाव से आगे नहीं चलेगा। अब हम लोगों का शरीर का बल न्यून हो गया है और क्या हो गया है, विदेशी शिक्षाओं से मनोवृत्ति बदल गई है। किससे बदल गई है मनोवृत्ति? तो विदेशी शिक्षा से, विदेशी शिक्षाओं से मनोवृत्ति बदल गई है। जीविका और धन के उपार्जन के लिए अब हम लोगों को क्या करना पड़ता है, तो पाँच पाँच छः छः पहर पसीना गिराना पड़ता है। रेल पर इधर से उधर, कलकत्ता से लाहौर, बम्बई से शिमला दौड़ना पड़ता है। सिविल सर्विस का, बैरिस्टर का, इंजीनियरिंग का इम्तिहान देने विलायत जाना होता है। किसी बिना यह सब किए काम नहीं चलेगा, क्योंकि देखिए क्रिस्तान, मुसलमान, पारसी यही हाकिम हुए जाते हैं। हम लोगों की दशा दिन दिन हीन होती जाती है और जब पेट भर खाने को ही ना मिलेगा तो धर्म कहाँ बाकी रहेगा। तो इससे जीव मात्र के सहज उदर धर्म उदर पूर्ण पर ध्यान दीजिए, परस्पर का बैर छोड़िए। क्या संदेश दिया गया? संदेश दिया गया कि परस्पर संदेश दिया गया कि परस्पर का बैर छोड़िए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है। संदेश दिया गया कि परस्पर का बैर छोड़िए, शैव शाक्त सिख जो हो सबसे मिलो। उपासना एक हृदय की रत्न वस्तु है, उसको कार्यक्षेत्र में फैलाने की कोई आवश्यकता नहीं है। वैष्णव धर्म, ब्रह्म, आर्य समाजी सब अलग अलग पतली पतली डोरी हो रहे हैं। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य रहेगा आप लोगों के लिए परीक्षा की दृष्टि से कि वैष्णव, शैव, ब्रह्म, आर्य समाजी सब अलग अलग पतली पतली डोरी हो रहे हैं और इसी से ऐश्वर्य रूपी मस्त हाथी उनसे नहीं बनता। इन सबको एक डोरी में बांधकर मोटा रस्सा बनाओ, तब यह हाथी दिग दिगंदिगत भागने से रुकेगा। अर्थात अब वह काल नहीं है कि हम लोग भिन्न भिन्न अपनी अपनी खिचड़ी अलग पकाया करें। अब महाघोर काल उपस्थित है, चारों ओर आग लगी हुई है, दरिद्रता के मारे देश जला जाता है। अंग्रेजों से जो नौकरी बच जाती है उन पर मुसलमान आदि विधर्मी भर्ती होते जाते हैं। आमदनी वाणिज्य की थी ही नहीं, केवल नौकरी की ही थी, जो धीरे धीरे खिसक सक खिसकती जा रही है। तो अब कैसे काम चलेगा? कदाचित ब्राह्मण और गोसाई लोग कहें कि हमको तो मुफ्त का मिलता है तो हमको क्या। इस पर हम कहते हैं कि विशेष उन्हीं को रोना है जो कराल काल चला आता है, उसको आंख खोल कर देखो। और कुछ दिन पीछे आप लोगों के मानने वाले बहुत ही थोड़े रहेंगे। अब सब लोग एकत्र हो। हिंदू नामधारी वेद से लेकर तंत्र, वरंच, भाषा ग्रंथ मानने वाले तक सब एक होकर अब अपना पराधर्म ये रखो कि आर्य जाति में एक हो। इसी में धर्म की रक्षा है, इसी में धर्म की रक्षा है। भीतर तुम्हारे चाहे जो भाव और उसी उपासना हो, पर ऊपर से आर्य मात्र एक रहा। धर्म संबंधी उपाधियों को छोड़कर प्रकृत धर्म की उन्नति करो, प्रकृत धर्म की उन्नति करो। तो ये वैष्णवता और भारतवर्ष निबंध रहा जो आपको समझाया गया, क्या महत्वपूर्ण है, वो सारे कथन, वो सारे तथ्य बताए गए। इसी पर आधारित रात में लाइव कक्षा में प्रश्न भी कराया जाएगा और बाकी जो दो निबंध हैं उन पर भी लेक्चर दिया जाएगा। लेकिन ये पब्लिश था क्योंकि कई लोग कहने लगते हैं सर डेमो दे दीजिए। भाई डेमो क्या लोगे, जब आप पढ़े होगे तभी तो चीज़ों को समझोगे, जब पढ़े ही नहीं होंगे तो फिर आप समझोगे क्या? जो भी डेमो कोई दे देगा वो कहोगे बस अच्छा है। तो थोड़ा बहुत तो ज्ञान होना चाहिए तभी उन चीज़ों को समझ पाओगे। खैर वो आपकी समस्या है, लेकिन यहाँ पर जो मेरा काम था कि डेमो कुछ लोग कहते थे वो मैंने दे दिया, पब्लिश कर दिया। एक वीडियो सप्ताह में एक दिन पब्लिश होता रहता है। अगर आप भी पेड बैच जुड़ना में जुड़ना चाहते हैं, डेली आपको पीडीएफ नोट्स, डेली आपको वीडियो लेक्चर, डेली आपको टेस्ट सीरीज, लाइव कक्षा चाहिए तो आप ज़रूर इस नंबर पर फ़ोन करके या व्हाट्सएप करके फीस और सारी जानकारी ले सकते हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ये पब्लिश है ताकि अन्य लोग भी इससे लाभान्वित हो सकें।
और जिन लोगों का पुनः बता दें, अभी दो तीन दिनों में एडमिशन हुआ है, वो ज़रूर अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त करें और बताएँ कि इस लेक्चर को आपने देखा और जो चीज़ें बताई गई उन्हें लिखा या नहीं। और ऐसे ही पब्लिश वीडियो में फिर किसी दिन मिलेंगे अपने सभी पेड मेंबर से।